हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, तहे दिल से स्वागत है आप सभी का हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम ज्योतिष ज्ञान में, और मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। दर्शकों, ज्योतिष ज्ञान एक ऐसा कार्यक्रम है जो आपको ज्ञान से परिपूर्ण बातें बताता है और आपके जीवन के अंधकार को दूर कर आपके जीवन को प्रकाशवान बनाता है। आज भी आपको बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियां देने के लिए हमेशा की तरह स्टूडियो में आज भी मौजूद हैं हमारे साथ हमारे बेहद खास मेहमान, जी हाँ, the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji. तो आइए मिलकर उनका स्वागत करें। नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, कई बार हम देखते हैं कि राहु के नाम से लोग बहुत डर जाते हैं, भयभीत हो जाते हैं, और हमने ये भी सुना है कि राहु की जब दशा आती है तो वो बहुत लंबी आती है।
जी।
तो कैसे हम राहु के भय से मुक्त हों, राहु की पीड़ा से मुक्त हों, ये बताइए।
जी। <clears throat> आइए दर्शकों बात करते हैं। राजा से रंक राहु बना देता है और रंक से राजा प्राणी को बना देता है। राहु की दशा वास्तव में बड़ी होती है, 18 वर्षों की होती है। रंक को राजा में तब्दील कर दे और राजा को रंक की उपाधि में तब्दील करने वाला ग्रह माना जाता है। जिस प्राणी की कुंडली में सर्पाकृति का राहु होता है, जब ये विराजमान अगर नकारात्मक रूप में हो जाए तो बहुत ज़्यादा हरेसमेंट व्यक्ति के जीवन में पैदा होता है। लेकिन आज इस विशेष अंक में हम आपको बता रहे हैं कि हम राहु से ना डरें, हम राहु की शांति के क्या उपाय करें। कई बार <clears throat> आप बहुत परेशान हो जाते हो, आपके समझ में नहीं आता कि आपको राहु से संबंधित क्या उपाय करना चाहिए। तो हम चाहते हैं कि आपका ये डर निकले और आप घर बैठ करके राहु से संबंधित विशेष प्रकार के उपाय कर सकें, है ना। आपके ऊपर अगर राहु की निगेटिव छाप पड़ रही है तो वो दूर हो जाए और राहु की एक दिव्य दृष्टि आपके ऊपर आए, आपके घर में लाभ हो, आपके घर में खुशियां आए, आपका जीवन भी खुशियों से महक जाए। आइए मैं बात करता हूँ। जब भी आपको ऐसा लगे कि राहु की वजह से आप बहुत पीड़ित हो रहे हैं, राहु आपको बहुत पीड़ा दे रहे हैं, ऐसी स्थिति में भगवान भैरव जी का एक विशेष मंत्र मैं यहाँ पढ़ करके सुनाना चाहता हूँ, उसको आप प्रतिदिन पढ़ा करें। मंत्र नोट करें। ओम ह्रीं बटुकाय आपदु धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं ओम। दोबारा पढ़ते हैं। ओम ह्रीं बटुकाय आपदु धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं ओम। साथ में ही भगवान भैरव के 108 नाम प्रतिदिन पढ़ना शुरू करें।
जो प्राणी, जो मैंने अभी आपको भैरव जी का मंत्र बताया, ये काल भैरव हैं, भगवान शिव के ही अंशावतार हैं, भगवान शिव के ही रूप हैं। तो जो प्राणी भैरव जी के 108 नाम प्रतिदिन पढ़ता है, बटुक भैरव के इस विशेष मंत्र को पढ़ता है, वहां राहु की निगेटिव दृष्टि उस व्यक्ति के ऊपर नहीं, उस परिवार के ऊपर आ ही नहीं सकती है। दूसरी बात, हनुमान जी की उपासना। जो प्राणी प्रतिदिन हनुमान साठी का, बजरंग बाण या हनुमान बाहुक, जो प्राणी प्रतिदिन संध्या के समय इन तीनों में से कोई भी एक चीज ढंग से पढ़ता है, मन से पढ़ता है, तो वहां पर भी राहु नकारात्मक तथ्यों को प्रकट नहीं करेंगे। एक उपाय और जाने, राहु के निमित्त आप कुत्ते की सेवा करें। भैरव जी की सवारी भी कुत्ता होती है, तो राहु के निमित्त आप कुत्ते की सेवा करें, जैसे दूध, बिस्किट जो भी आपसे बनता है वो शनिवार की शाम को जरूर किया जाए। अरे छोटा सा एक टोटका सुने, उपाय सुने। सवा सात किलो सात तरह का अनाज ले लें, सवा मीटर नीला कपड़ा ले लें, एक उसमें नारियल रखें जूट वाला, सात सिक्के उसमें बांध दें। सात शनिवार महीने में केवल एक बार इस उपाय को करेंगे। सात शनिवार या सात महीने कर लें, और ज़्यादा समस्या है तो हर शनिवार कर लें। शाम को जाकर इस पोटली को पोटली सी बना लें और चलते हुए पानी में इसको प्रवाह कर दें। क्या बोलें जब प्रवाह करें? सात बार ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम स राहेवे नमः। दोबारा सुने, ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम स राहेवे नमः। इस मंत्र को उच्चारण सात या ग्यारह बार करते हुए पोटली को जल के हवाला कर दें। जिन प्राणियों के पेट में बहुत तकलीफ रहती है, जिनके चेहरे पर बहुत ज़्यादा झाइयाँ पिंपल्स आ जाती हैं, या जो बहुत ज़्यादा राहु की वजह से प्रताड़ित हो रहे होते हैं, या उनकी जन्म पत्रिका में या हाथ की रेखाओं में राहु इस प्रकार से हो रहा होता है, तो उन्हें ये जल पर वाला वाला प्रयोग जो है वास्तव में पैनासिया की तरह उन्हें महसूस होगा, बहुत अच्छा उनको लाभ मिलेगा। तो दर्शकों, राहु से संबंधित बहुत सारे उपाय हैं, बहुत बहुत सारे उपाय हैं। आप हमारे अनेकों कार्यक्रम यूट्यूब पर देखें और समझने का प्रयास करें, बहुत सारी चीज़ें आपको पता लग जाएंगी। तो आज हमने ये आपको बताया कि राहु के कुप्रभाव से हम अपनी रक्षा कैसे करें, या राहु के कुप्रभाव को, कुफल प्रभाव को हम सफलता में कैसे तब्दील करें।
और हाँ, जिनके घर में श्री यंत्र हैं, अंबिका यंत्र हैं, जो इनकी सेवा करते हैं, वहाँ पर भी राहु का निगेटिव प्रभाव नहीं आता। आप राहु काल से यदि डरते हैं तो अपने यंत्रों को नमस्कार करके घर से जाएं, कुछ दिक्कत नहीं आएगी। दूसरी बात, जिन्होंने गले में चौंसठ योगिनी पहने हुए हैं या 114 मुखी जिन्होंने धारण कर किए हुए हैं, हम दावे के साथ कह सकते हैं उनके ऊपर भी राहु काल का असर नहीं आएगा। अब भगवान शिव आपके ऊपर कृपा अवश्य करेंगे। जी।
समय इशारा कर रहा है कि कार्यक्रम को यहाँ पर विराम देना होगा। आपने अपना कीमती समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद उसके लिए आपका।
नमस्कार।
आज आपने जाना कि कैसे आप राहु के भय से मुक्त हो सकते हैं, राहु की पीड़ा से मुक्त हो सकते हैं। ऐसी ही बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आप हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें, फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें। रही बात शर्मा जी का मार्गदर्शन प्राप्त करने की, तो उसके लिए नंबर्स आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं। अगर आप शर्मा जी से व्यक्तिगत तौर पर मुलाकात करना चाहते हैं, पर्सनल अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा, या फिर आप कहीं दूर दराज रहते हैं, आपके लिए मुलाकात कर पाना किसी रीजन से अगर संभव नहीं हो पा रहा है, तो ऐसे में आप कॉल अपॉइंटमेंट ले लें। चलने की दीजिए इजाजत, नमस्कार।
और हम लोग आपका प्रोग्राम शुरू ही किया था अभी देखना, क्योंकि हम लोग बाहर से अभी साहिबाबाद ट्रांसफ़र हुए हैं। तो उसके बाद ऐसे ही एक दिन बैठी हुई थी, मेरी बेटी भी बैठी हुई थी। उस टाइम उस टाइम उसके बाद जॉब नहीं थी। थोड़ा टाइम उसने जॉब छोड़ी, मैंने एकदम से बोला उसको कि तुम ये लगाओ फ़ोन, और पहली बारी में ही उसका आपके साथ फ़ोन लग गया। पहली बार ही उसका फ़ोन लगा और आपने कहा कि उसको बहुत अच्छी नौकरी मिलेगी, और थोड़े दिन बाद ही उसको बहुत अच्छी नौकरी मिल गई और वो बहुत अच्छी नौकरी कर रही है। धन्यवाद बहुत इसके लिए।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना न भूलें।